हाई फ्रेंड्स आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है उन सभी लोगों के लिए जिन्होंने अभी तक मार्शलाट स्टार्ट नहीं किया है और वो करना चाहते हैं बट इस चीज से वो कन्फ्यूज है कि हम क्या सीखें इतने सारे स हैं जो निया व्यक्ति होता है वो समझ नहीं पाता है कर्याटे सिखने जाए कि या बॉक्सिंग सिखने जाए या रेसलिंग करें या लाठी चलाना सीखे, नाचाकू अगरा सीखे, तो काफी सारे स्टाइल होने की वज़े से वो एक अच्छा स्टाइल चूज नहीं कर पाता है, तो आज इन्ही सब बातों के बारे में आपको जानकारी देने वाला हूं, सबसे पहले बात करते हैं कराटे के बारे में, कराटे को स्पोर्ट्स बनाया तो ये पूरे वर्ल्ड में फेमस हो गया, और खास्त वर से शोतोकान स्टाइल है, उसको खुब जोरो शोरो से वर्ल्ड में फ्हलाया गया स्पोर्स बनाकर, आज छोटे छोटे बच्छे भी कराटे पंच करते हैं, blocks करते हैं kicks करते हैं और क्यों करते हैं क्योंकि यह sports karate के नजरीशों से famous किया गया अगर आप full contact की बात करें तो उससे अच्छी कोई कला है ही नहीं full contact karate में बहुत deadly martial arts है जो MMA है समझ दीजिए वही full contact karate है तो मेरे आपको कहने का यह मत्दब है कि अगर sports karate आप करते हैं तो sports karate से आप बहुत अच्छा fighter बन सकते हैं अच्छे लेवल पर जा सकते हैं नाम कमा सकते हैं पैसे कमा सकते हैं अच्छा classes बगरा सब खोल सकते हैं लेकिन sports karate में एक कमी यह है कि इसका जो fighting system जो अभी WKF rules में जो fighting system है यह है तो काफी जबरदस पर इसमें कमी यह है कि यह point system है आप फेस punch करते हैं लेकिन उसे control करते हैं आप kick करते हैं पर उसे control करते हैं क्योंकि अगर आपने kick thrust कर दी तो आपको warning आपने अगर तरीके से एक गुस्चे की भावना से punch किया यह kick किया तो भी आपको warning मिलेजी तो एक rules की बंदिश में बंदा रहकर कि हम sports karate करते हैं इसमें फायदा भी है बहुत जादा फायदा है कि हम अपने body को control करना सीखते हैं जिस तरब हम चाहें उस तरह उसे manage करना सीखते हैं लेकिन अगर कोई karate player 8-10 साल से स्रिफ sports karate ही कर रहा है तो वो जब full contact fight में उसे ring में छोड़ा जाएगा तो उससा में उसका क्या हाल होगा तो karate बहुत बढ़ी art है लेकिन sports karate अगर आप सीख रहे हो तो उसके साथ साथ आपको full contact भी सीखना चाहिए दूसरी बात हम करते हैं boxing के बारे में boxing वर्ल्ड का बहुत best game है और foreign में तो बहुत जादा इसका craze है और boxing को बहुत जादा एहमेद दी जाती है और boxing बहुत deadly game है इसमें जो टेक्निक्स है पंचे करने का यह वर्ल्ड का सबसे powerful techniques है क्योंकि पूरा पूरा का पूरा boxing सिर्फ पंचे पर डिपेंड करता है पंचे एंड फुटलाफ वगेरा लेकिन important चीज़ें इसका पंचे जो इसके four basic punch है यह चार पंच को सही तरह से कर लेने से और इसमें बहुत सारे variations है पंच only 4 है लेकिन अलग-अलग तरीके से इसे किया जाता है तो उसके नाम और count जादा हो जाता है लेकिन basically four punches है तो यह punches अगर आपने सही से training कर लें boxing की तो आप मतलब एक punch बहुत जादा है किसी को जान से माननी के लिए तो यह भी बहुत अच्छी कला है और बहुत famous भी है और इसके अंदर आप बहुत आगे भी जा सकते हो boxing के अंदर Olympic game में है सबसे पहली बात तो यह बहुत अच्छा game है अच्छा martial arts है सीखने चाहिए इसे और अगर इसके minus point की बात करें तो उसके अंदर एक कमी यह है कि इसमें kicks नहीं है और ना ही strikes techniques है तो punches से हम strike technique को cover कर सकते हैं लेकिन हम kicks नहीं कर सकते हो आप एक भी kick करोगे तो आपको warning दी जाएगी क्योंकि आप kick boxing नहीं boxing कर रहे हो तो boxing की कमी यह है कि आप leg technique use नहीं कर सकते हो, knee kick use नहीं कर सकते हो, strike नहीं कर सकते हो, गिरने के बाद fight करते करते हैं गिर गए, तो ground पे आप punch ही कर सकते हो, बस उसके अलावा कुछ नहीं कर सकते हैं, आप फिर खड़े होके ही fight करोगे, गिरने के बाद आप खड़े होके फिर position तो यह boxing की कमी है और बात करते हैं मेरा सबसे फेवरेट और जिसने मुझे सबसे ज़्यादा passion दिया martial arts के लिए वह है wrestling मेरे दादा जी मेरे पापा बड़े पापा मेरा भाई छोटा भाई सब के सब तो रैसलर है और रैसलिंग मैंने भी 12 की है तो रैसलिंग तो बहुत बड़िया है क्योंकि मैंने सबसे ज़्यादा वक्त इसमें दिया है और बहुत छोटी एग से दिया है सबी martial arts के comparison में अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा आपको वर्काउट करना है तो वह है wrestling क्योंकि wrestling में power और डाइट यह दो चीज़ पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है आप otherwise दूसरे classes अगर आप करेंगे karate, boxing, kickboxing, diet तो इसमें भी आपको अच्छी चाहिए बट wrestling के comparison में वह डाइट जीरो है, wrestling में आपको 2-3 लीटर दूस चाहिए, घी चाहिए, बदाम चाहिए, ड्राइफ रूट्स चाहिए, अगर vegetarian है तो ठीक है, नहीं है तो non-wage चाहिए, अब बात करते हैं wrestling के minus point के बारे में, क्योंकि अगर कोई भी कला में कुछ कमें ना हो तो दूसरी कला develop कोगी ही क्यों, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो minus point है, तो wrestling में ये है कि इसमें strike techniques नहीं है, जैसे elbow strike, punches, blocks, kicks, low kicks, कुछ strike नहीं है, ये एक down page की कला है, आपको down page करना आना चाहिए, आपको तांकत पर focus के जाएगा, आपकी speed, focus, सभी चीज़े है इसमें, wrestler बनें, Olympic में जाएं, अपने देश का नाम रोशन करें, तो Olympic के हिसाब से wrestling बहुत बढ़िया मार्शलास है, और अगर आपके पास इतनी अच्छी diet नहीं है, तो मेरी सला है, किसी कीमत पर wrestling ना करें, वरना आपके जो body है, वो बनने के बजाए बहुत खराब हो जाएगी, त अगर आपके पास diet है, regular उतना diet आप ले सकते हो, regular 3-4 घंटे, 5 घंटे आप दे सकते हो, तब ही आप wrestling करेंगे, वरना आप wrestling choose नहीं करेंगे, अब बात करना है kickboxing के बारे में, kickboxing बहुत ही अच्छा art है, ये भी full contact है, full contact games में ही आता है, और इसमें sports भी है, और full contact category भी है, और sports liver, light contact, जिस तरह मैंने किया था, पहले light contact में गया, थोड़ा बहुत खटका पड़ता है, फिर धर हम एक एक लेवल पर आगे जाते हैं, अगर आपको लगता है कि sports को, मैं, sport में और light contact में, आप अच्छा production कर रहे हैं, तो आपको लगता है कि मैं next time, इस से high category में जाऊंगा, तो इस तरह category होती है, फिर आगे जाता है, फुल कॉंटेक आता है, फिस वर के बन आता है, के बन कहते हैं, नॉक आउट पाइट को, तो के बन में जाने के बाद आप बिल्कुल complete है, महाँ पर आपको elbow points सभी चीज़े करना है, तो ये भी एक बहुत ही बहतरीन martial art है, अगर आप एक फुल कॉंटेक्ट fight करना जानते हैं, और आपको मार खाने और मारने से डरते नहीं है, तो kickboxing भी आपके लिए बहुत best है, और बात करते हैं, इसकी कम्यों की, तो इसमें जो ground techniques है, वो नहीं आएगा, यानि गिरने के बाद, ये सब कला ऐसी है, कि गिरने के बाद, आप अगर कभी किसी का jujutsu बहुत अच्छा है, जूडो अच्छा है, या उसे lock and choke वगरा करना अच्छा आता है, जैसे neck lock करना, आम बार करना, तो ये सब चीजों में आपको आगे दिक्कत जा सकती है, क्योंकि ground technique बहुत जरूरी है, fight करते हुए अक्सर वैक्ति गिरते हैं अब गिरने के बाद आप खड़े होने का वेट तो नहीं कर सकते, तो ये एक कमी आ जाती है इसमें, तो इसलिए kickboxing भी अच्छा गेम है, लेकिन इसमें ये कमी है, इस बात का ध्यान रखें, और अब बात करते हैं, वर्ल्ड का सबसे famous और सबसे popular होने माला martial arts, जिसे कहते है MMA, जिसे कहा जाता है Mixed Martial Arts, ये एक कोई अलग आर्ट नहीं है, सभी कलाखा थोड़ा थोड़ा हिस्सा लेकर के एक कला बना दी गई है, इसे कहते है MMA, Mixed Martial Arts, और आप देखेंगे कि आज कल मूवी में, जिस तरह आपने Brothers, मूवी, अक्षर कुमार के देखी होगी, सुल्ता मिली है कि MMA है क्या, और दोनों ही मूवी काफी बढ़िया थी, और दोनों मूवी में जो एक्टर्स उन्होंने भी बहुत मैनत की है, तो इसमें आप सोची एक Bollywood स्टार MMA तक कि कैसे पहुँच गये, उन्हें कैसे पता चला कि इस टॉपिक तो मूवी बनाएं, वो इसलिए क्योंकि MMA जो है बहुत हाई लेबल पर है वर्ल्ड में, और इसके कोच कहीं जल्दी आपको मिलेंगे नहीं क्योंकि कोच को इतना अनुभाव चाहिए, आज साल दो साल करके कोई भी कराटे क्लास खोल के खड़ा हो जाता है, कराटे से काने हैं, वो कहां से MMA करेगा, इसमें जो आपका कोच है, उसका experience देखा जाता है, उसमें कितने साल इसमें लगाया है, कितने साल उसने बॉक्सिं चीका है, कितने साल रेस्लिंग सीका है, तब ही तो जाकर कि वो MMA करेगा, उसको अनुभाव नहीं रहेगा, वो आपको MMA कैसे भेजगा, और वो ल्ड़ा सीधा YouTube प जब तक आपको एक अच्छा कोच नहीं मिलेगा आप MMA नहीं सीख सकते और नहीं कर सकते और इसे करना भी नहीं है सबसे पहले आपको एक अच्छा कोच ढूंड़ना है जिनने MMA का काफी जादा नौलेज है और जो MMA किया है जिनोंने या वो कर रहे हैं वही आपको train कर सकते हैं MMA कर सकते हैं ये बहुत अच्छा मार्शलार है और इसमें पैसा नाम सब कुछ है आपको हर fight के लिए पैसा मिलता है लेकिन आपको एक level पर जाना होता है जब आप एक level पर जाओगे जब लोग आपको पसंद करेंगे अब बात करते हैं आज के last topic के बारे में वो है weapons martial art तो इस बात का ध्यान रखें कि weapons martial art अगर आप सीखना चाहते हैं उससे सीखिए लेकिन याद रखिए आप weapons रोड पर लेकर नहीं जा सकते है पार्टी में लेकर नहीं जा सकते है प्विछ नहीं में सकते हैं आगे बढ़ी कमी है कि इसे पर चाहिए तो इस बात को समझ लेजिए कि वे सिखना है लेकिन पर डि मेने डिपेंड यह रहना है और वेपन्स की जानकारी दी है MMA की जानकारी दी है तो जितना हो सकता था मैंने आपको बदानी खोशिश की है इसके अलाव अगर आपको जानना चाते हैं तो मुझे कमेंट कीजिएगा तो इंशालला मैं नेक्स टाइम और वीडियो बना दूँगा तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दे थैंक यू वेरी मच टेक कियर बाई झाल